नमस्कार आज केंद्री ग्रेह मंत्री अमित्सा का राची में आगमन होने वाला है इस वक्त हमें इंद्रा गांधी चौक पर है जो की चुटिया में है और यहां आप देखें अभी चार बजे का वक्त हो रहा है और इसी वक्त से लोगों का जमावड़ा जो है वो लगना आप तु देखी रहे हैं लोग घरों से स्वता निकले हैं चाए महिला हैं चाए बुजूर्गों बच्चे हैं स्वता निकल रहे हैं सिर्फ उनको पता चल गया हमारे ग्रीमंत्रियमी सा आ रहे हैं तो आप देखे और एक घंटा के बाद आप देखेंगे कि सड़कों पर पैर रखने कभी जगा नहीं होगा इतना लोग उत्साहित हैं रांची के लोग सभा के जितने निवासी और पूरे हिंदुस्तान में जहां भी हो जा रहे हैं लगतार भीड उमडरी इस तरह से लोग स्वता एक तरह से आपको सकती जीत आज लग रहा है जीत दर्ज हो गया एक जन मानस को है और अभी हम यहां से गुजरें तो कई लोगों ने रोड में में रोक के पूचा कि कब उनका आगमन होगा भई हम लोग खड़े हैं उनका दिदार करने के लिए तो ऐसे जैसके बहुत लोग प्रिये हमारे ग्री मंत्री आए हैं पूरा उत्सा पूरा यह में हो रहा है लेकिन इसका उत्सा पूरा जारकान में मनगा तो देखें अभी से ही लोगों है कि आज अमी साजी यहां आरे सिकेंड लाइन ओप कंट्रोल सिकेंड लाइन ऑप कंट्रोल और जो पसी में आ रहे हैं वो भाजपा मही है अच्छा चुटिया इलाका पूरा भा दूद तो देख का आजार करता है यह दो पहुच गहीं कैसे देख रही है अग्री मंतरी के आगमन और यह दिकीन ऑंका अगमन एसे राची में पहले भी आप लोगों है भाजपा केवल हमां कार्यकर्ताओं में नहीं बाकी लोगों में भी इतना उत्सा हो जाता है कि लोग पुरा जसन का महौल है पुरा तेयादी है लोग अपने घरों के सामने खड़े हैं कि कम हमारे गरी मंत्री आये हैं और हम लोग धर्चन करें इसी गाड़ी पर होगा क्या रोट शो देखे यही वह गाड़ी है इस गाड़ी को आप देख लिजे इसी गाड़ी पर जो है ग्री मंत्री अमित शाह रोट शो करते हुए इंद्रा गांधी चौक से सरस्वति विद्या मंदिर स्कूल है वहां तक जाएंगे और अभी लोगो जो हमारे पास है सब कुछ वतन के वास्ते हमारे सरीर का एक कतरा खून वतन के वास्ते खून वतन के वास्ते ए वतन ये महल मिनारे तेरी जागीर है मंदिर महजिद चर्च और गुर्दवारे तेरी जागीर है खेत में हस्ती फतल का धन, वतन के वास्ते, कार खाने का उत्पादन, वतन के वास्ते, हर दुल्हन के हाथ का कंगन, वतन के वास्ते, हर मंगर सुत्र का कंजन, वतन के वास्ते, सर कटाने का पावन वचन, वतन के वास्ते, ए वतन तुझे सलाम, ए देश के बीरो तुझे सलाम तो देश का एक भोट मोदी के नाम क्यों नहीं, आपका एक भोट देश की खुसाली के लिए क्यों नहीं, आपका एक भोट देश की तरक्टी के लिए क्यों नहीं, पूच्टा है भारत फिर से मोदी क्यों नहीं, पूच्टा है भारत फिर से मोदी क्यों नहीं, पूच्टा ह तो चुटियाबाशी नगरी में किये हैं हम लोग 400 पार के उपर से भी सोच रहे हैं कि इस बार हम लोग चार सो पार लाएंगे और देश नया अवाम करेंगे पिछले 70 साल से अमने कांगरेशी सरकार में जी रहे थे उसने क्या किया और 10 साल में हमारी सरकार ने क्या किया आप यहां देखें यूबाशा किने कर्देखाएंग स cui सन्जीव बिजयवर जी से बातकर आकुट करिंघे क्या माहौन चुटिया है यहां अपने देश के ग्री मंत्री हमीं सा आ रहे हैं और कारकरताओं का उत्सा जन्ता का उत्सा अभी से 5 लाग पार संजे सेट को दिखा रहा है इतना इत्सा है बिल्कुल 100% अभी आप देखिए आदा गंता में क्या से क्या होने वाला है रोट्शो को लेकर क्या कुछ अन्पिजा देखिए रोट्शो में गाउं गाउं से लोग नगाड़े लेकर आगे हैं डोल नगाड़े लेकर आए हैं हमारे कई महिला बहने इस कारिक्रम में जारकन की परंपुरा को दिखाने वाली हैं कार करता अभी सब एरिया से पहुच र देते हैं पुरे भगवा रंग से गाड़ी को जो है वो रंगा हुआ ये गाड़ी है और यही यही वो गाड़ी है जिसमें क्रेंदी ग्रीमंत्री अमिच शाह चड़ कर रोडशो करेंगे यहां इंद्रा गांधी चौक से लेकर सरस्थी विद्या मंदिर तक जाएंगे गा जो है वो चल रही है और लोगों में काफी उत्सा है इस रोडशो को लेकर रमिक साके आगमन को लेकर अभी से तैयारियां जो चल रही है छे बजे के बाद का महौल चुटिया में कुछ अलग होगा जारकंड के इतिहास में पहली बार नीट यूजी में 700 माक्स पार 10th पास स्टूडेंज के लिए फाउंडेशन कोर्स और 11th पास स्टूडेंज के लिए फ्रेशर कोर्स 12th पास स्टूडेंज के लिए टार्गेट कोर्स 18th अपरेल से शुरू हो रहे हैं कॉंटाक बायो कर दो